बिटिश पार कलोनी सो शुक्रवार को कलेक्टर कारेले पहुच है उन्होंने इंद्वर कलेकटर राशीशंह से मोलभूत सविधा को लेकर श्रकायद की है कलेक्टर राशिश से को शिकायत करते हुए रहवासियों ने बताया कि हमें कॉलोनी में मुलभूत सुविधा नहीं मिल पा रही है सरपंच ने बताया कि काफी समय से कॉलोनाइजर द्वारा कॉलोनी में मुलभूत सुविधा नहीं दी जा रही है हर बार समय मांगा जवाता है और सुविधा नहीं मिलती है सरपंच दीप माला यादव ने बताया कि आज हम कलेक्टर से मिले हैं और कलेक्टर को ब्रिटीश पार्क कॉलोनी की शिकायत की है काफी समय से रहवासी वहाँ पर परिशान हो रहे हैं इसमें हम पूरी रिपीट कलेक्टर आशिश से ने आश्वासन दिया है कि जो भी आपकी मदद होगी इसमें हम पूरी करेंगे करेंगे मिले हैं 31 सब्सक्राइब का निरा करन का का चैनल ने भी इसमे दिश ने दिश कालन नेजह को दिया है तो तुसी संदक में मिले हैं क्लेक्टर सार में आशोशन दिया है। तो समस्था दो समाधन जल्द ही करेंगे। किते परिवार हैं? अजार मकार है वहाँ तंदकर में मारे के चल्द ही हैं। क्या नाम है कालोनीक। यह बिदीश पार है। कापर आता है। क्या करें इसे के इतर्फ़े विदा कोई भावन है। वह दे के सकते हैं? जलविदेश पारा है मने फार्वलावाय पोड़ा है। समस्था पर हम यह लोग जब कॉनीन नशर के पास जाते हैं तो महारते हैं को सर्पंच के पास जाते हैं? तो हम काम नहीं करवा पार है जो हमसे बन सकाता है वो पिछले हमें दो सालों से कर दिया और डैनेस लाइन बगरा छोटी होने के कारण बार-बार चुक होती है जो की पंचात फिर्म नहीं कर पार है इंद और कलेक्टर आशीश सेह ने मीडिया से चर्जा में बताया कि ब्रिटिश पार्क के रहवासियों ने आज एक मुलबूत सुविधाव के अफ़ाव की श्रिकायत की है उनकी जो भी समस्या है उनका निराकरण जल्द ही किया जाएगा इंद और सीराधीव टाइम्स की र हुआ हुआ है